जय श्री कृष्णा। आज हम जानेंगे राशिफल के आधार पर किस उम्र में आपके पास सबसे अधिक पैसा होगा, किस उम्र में आप धनवान बन सकते हैं। तो आइए वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो कृपा करके ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पे नए हों तो सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो शुरू करते हैं राशिफल के आधार पर कौन सी उम्र में आप अमीर बन सकते हैं। हर व्यक्ति कठिन परिश्रम करता है और अमीर बनना चाहता है। हालांकि अमीर या गरीब होना कई बार किस्मत की बात होती है। ज्योतिष के अनुसार धन लाभ होना राशि पर भी निर्भर करता है। ऐसे में जान लेते हैं कि किस उम्र में आपके पास अधिक धन होगा।
ॐ नमः शिवाय।
सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि के लोगों को उन्नीस, अट्ठाईस, सैंतीस और पचपन वर्ष की आयु में अचानक प्रचुर धन मिलने के योग हैं। आमतौर पर इन लोगों को स्वयं की मेहनत से पैसा मिलता है। अगर आप चाहते हैं कि आपको पर्याप्त धन का लाभ होता रहे तो नियमित रूप से माँ लक्ष्मी जी को गुलाब का फूल अर्पित करें। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी जी की कृपा आप पर सदा बनी रहेगी और कभी भी धन धान्य की कमी नहीं होगी। वृष राशि। वृष राशि के लोगों को कड़ी मेहनत करने के बाद धन प्राप्ति होती है। इन्हें उम्र के उनतीसवें, अड़तीसवें और छप्पनवें वर्ष में धन आगमन की संभावना प्रबल होती है। वृष राशि के लोगों को अपने जीवन साथी से धन मिलने की संभावना जरूर बनती है। ऐसे व्यक्ति नियमित रूप से स्फटिक की माला को धारण करें, जिससे उन्हें धन का कभी अभाव ना हो। मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों को आयु के सत्ताईस, छत्तीस, पैंतालीस और सत्तावनवें वर्ष में धन मिलने की प्रबल संभावना होती है। पिता पक्ष से और स्वयं की मेहनत से इनको धन अवश्य ही प्राप्त होता है। नियमित रूप से हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाएं और हनुमान जी की उपासना करें। ऐसा करने से आपको धन धान्य में वृद्धि होगी।
कर्क राशि। कर्क राशि के लोगों को आयु के तेईस, सैंतीस, बत्तीस, अड़तालीस और अट्ठावनवें वर्ष में धन के मजबूत योग बनते हैं। इस राशि के जातकों को धन प्राप्ति के मामले में ससुराल पक्ष का विशेष सहयोग मिलता है। नियमित रूप से माँ लक्ष्मी जी को गुलाब का इत्र अर्पित करें, इससे आपके धन धान्य में वृद्धि होगी। सिंह राशि। सिंह राशि के लोगों को स्वयं की मेहनत से धन मिलता है। आयु के अट्ठाईस, बत्तीस, पचास और अड़सठवें वर्ष में धन प्राप्ति के मजबूत योग बनते हैं। नियमित रूप से माँ लक्ष्मी जी को इलायची अर्पित कर इसे प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। ऐसा करने से जो भी धन संबंधी मुश्किलें आ रही हैं वो दूर हो जाती हैं और धन संपदा में वृद्धि होती है। आगे बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि के लोगों को अपने कारोबार और जीवन साथी के द्वारा नियमित धन मिलता रहता है। खास तौर से आयु के पंद्रह, चौबीस, तैंतीस और बयालीसवें वर्ष में अपार धन मिल सकता है। नियमित रूप से चांदी धारण करें और भगवान शिव की उपासना करने से धन प्राप्ति सरल हो जाती है। तो कन्या राशि के लोग शिव जी का नियमित ध्यान करें। तुला राशि। इस राशि के जातकों को आयु के सोलह, चौंतीस, बयालीस और इक्यावनवें वर्ष में स्त्री पक्ष से धन प्राप्ति के योग बनते हैं। नियमित रूप से सूर्य भगवान को जल चढ़ाने से धन प्राप्ति और खर्चे संतुलित रहते हैं। तो तुला राशि के जातक नियमित रूप से सूर्य भगवान को जल चढ़ाएं ताकि उनके धन धान्य में वृद्धि हो। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के लोगों को पिता, चाचा और पत्नी पक्ष के लोगों की तरफ से धन मिलने के योग होते हैं। उम्र के पैंतीस, चौवालीस, तिरपन और बासठवें वर्ष में प्रचुर धन मिलने की संभावनाएं होती हैं। नियमित रूप से गणेश जी को दुर्वा अर्पित करें और पौधों में जल डालें। ऐसा करने से धन की प्राप्ति होगी।
धनु राशि। धनु राशि के लोगों को उम्र के छत्तीस, पैंतालीस, चौवन और तिरसठवें वर्ष में धन प्राप्ति के योग बनते हैं। इस राशि के जातकों को माता या माता पक्ष से धन लाभ की संभावना होती है। नियमित रूप से मां लक्ष्मी जी को गुलाब का फूल चढ़ाएं और गुलाब की सुगंध का खुद प्रयोग करने से धन प्राप्ति आसानी से होती रहेगी। बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि आमतौर पर इस राशि के लोगों को अपने कारोबार से धन मिलता है। उम्र के चौबीस, सैंतीस, छियालीस और पचपनवें वर्ष में धन आगमन की संभावना होती है। नियमित रूप से मंगलवार का उपवास रखें और हनुमान जी की पूजा अर्चना करें। ऐसा करने से धन प्राप्ति अवश्य होती है। कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातकों को अपने भाग्य से और ईश्वर की कृपा से धन मिलता है। आयु के उनतीस, अट्ठाईस, सैंतालीस और सत्तावनवें वर्ष में इनको प्रचंड धन लाभ होता है और नियमित रूप से मंदिर में केले का दान करें। ऐसा करने से धन धान्य में वृद्धि होती है। मीन राशि। मीन राशि के लोगों को उम्र के उनतालीस, अड़तालीस और सत्तावनवें वर्ष में धन के आगमन की प्रबल संभावनाएं बनती हैं। इस राशि के जातकों के लिए संतान पक्ष हमेशा आर्थिक लाभ का कारण बनता है। नियमित रूप से पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाएं। ऐसा करना लाभकारी होगा और सुख समृद्धि आएगी। तो इस तरह से सभी राशियों के आधार पर आपके उम्र के जिस पड़ाव में आपको धन प्राप्ति होगी उसका वर्णन बताया है। यदि आपको वीडियो पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, ताकि आपके लिए और ऐसी ही वीडियोज़ ला सकें। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा, जय श्री राम।